नमस्कार दोस्तों, मैं जीत आप सबका wifistudy में वेलकम करता हूं। कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आप लोग तैयारी? स्वागत है आप सभी छोटे भाइयों का और बहनों का। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मेरा नाम Jitendra Kumar है, मैं आपके जीएस का एजुकेटर हूं। अनअकैडमी प्लस में जीएस की संपूर्ण तैयारी को आसान करता हूं। आप मेरे साथ जुड़ करके जीएस के हर एक पार्ट को कवर कर सकते हैं, चाहे वो हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमी हो, साइंस हो या करंट अफेयर, स्टैटिक जीके। इसके अलावा आपके लिए कंप्यूटर भी मैं पढ़ाता हूं, तो आप मेरे कोर्सेज जो है अनअकैडमी के साथ जुड़ करके देखना ना भूलें। याद रखें, यहां पर जब भी आपको ध्यान देना है कि आप मुझे सर्च करेंगे अनअकैडमी में Jitendra Kumar या जीत टेन के नाम से, तो मेरी प्रोफाइल तक आप लोग पहुंच जाएंगे। अनअकैडमी में इस समय बेहतरीन ऑफर चल रहा है। आप सभी लोग इस ऑफर का लाभ लेने के लिए जी टेन कोड अप्लाई करके जो है, जहां पर आप देख पा रहे होंगे कि 50% का डिस्काउंट है, साथ ही साथ एक्स्ट्रा वैलिडिटी का ऑफर भी मिल रहा है। आपको बता दें छोटे भाइयों कि आप यदि वन ईयर टू ईयर का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 12 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलती है, और यदि आप 12 महीने का सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपको 12 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी। मतलब कि अब आपको टू ईयर के साथ एक साल की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी और अनअकैडमी के सभी बैच और सभी एजुकेटर की ए टू जेड क्लास देखने का मौका मिलेगा। साथ ही साथ आपको यदि वन ईयर का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको वन ईयर की एक्स्ट्रा क्लासेस जो है देखने का मौका मिलेगा। तो ये सारी चीजें हैं। आप यदि जी टेन कोड अप्लाई करेंगे तो आपको अनअकैडमी के ऑल बैच और ऑल एजुकेटर की क्लास जो है बिल्कुल अनलॉक हो जाएंगी। आप उन पे जाकर के सारी क्लासेस जो है देख सकेंगे। तो ध्यान दीजिएगा आप लोग, यहां पर अनअकैडमी ज्वाइन करते समय, इस समय जो अनअकैडमी का ऑफर है उसके लिए जी टेन कोड अप्लाई करना है आपको। या जी टेन कोड जो है आपको ले जाएगा आपकी मंजिल की जीत तक। तो आपको कुछ कदम बढ़ाने हैं, जी टेन कोड लगाना है, अनअकैडमी के साथ जुड़ना है और सीजीएल एग्जाम में सफलता हासिल करनी है। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं लाइव चल रहा हूं? यस, मैं लाइव हूं। एक मिनट बस। नमस्ते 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 मेरे छोटे भाइयों, आवाज क्लियर आ रही है? एक बार कमेंट में मुझे बता दें आप फटाफट।
बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। सभी लोगों को आवाज क्लियर आ रही है? आ रही होगी मुझे लग रहा है। चलिए, तो आपको ये ऑफर है जो कि 50% है प्लस स्टेबिलिटी है। इसके लिए आपको कोड अप्लाई करना है जी टेन कोड, और अप्लाई करने के साथ आपको इस ऑफर का लाभ मिलेगा। अनअकैडमी का एक खास बैच है विजय पथ बैच। आप विजय पथ बैच के साथ जुड़ करके, जो कि 20 अप्रैल मतलब कल से स्टार्ट हो रहा है, आप इसको इनरोल करें और इनरोल करते समय जो है जी टेन कोड अप्लाई करना मत भूलें। याद रखें यहां पर भी आपको जो है जी टेन कोड अप्लाई करके इस डिस्काउंट का लाभ मिलेगा। दूसरी बात जो है, हमारा एक खास बैच है लक्ष्य बैच फॉर सीएचएसएल exam. आप इस बैच को ज्वाइन करने के लिए भी आपको ध्यान देना है, अप्लाई करना है जी टेन डिस्काउंट कोड। तो इस कोड को अप्लाई करके आप जो है मैक्स डिस्काउंट जो है हासिल करेंगे। तो आप जी टेन कोड अप्लाई करें और आपको एक्स्ट्रा वैलिडिटी का ऑफर भी है वह भी आपको मिलेगा। तो यह कोड है जो कि आपको अनअकैडमी में इस समय स्पेशल ऑफर के लिए अप टू 50% डिस्काउंट के लिए प्लस एक्स्ट्रा वैलिडिटी के लिए यूज करना है। और ऐसा नहीं है कि यदि आप इस कोड को यूज करते हैं सिर्फ मेरी क्लासें देखेंगे, आप अनअकैडमी के सभी एजुकेटर की सभी क्लासें जो है देख सकेंगे। चलिए सेशन शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल आपके सामने, who was the among following the receive first Bharat Ratna? यदि आपसे पूछा जाए कि 1954 में जो सबसे पहले भारत रत्न मिला था तो इनमें से किसे मिला था? राइट आंसर दें। Who was the among following the receive first Bharat Ratna? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। सभी लोग सेशन को शेयर कर दें। मैं कमेंट बस ओपन कर रहा हूं। वेरी गुड छोटे भाइयों, बहुत सही जवाब दे रहे हैं आप सभी लोग, वेरी गुड। एस राधाकृष्णन। इसके अलावा कौन थे? तीन लोगों को जो है एक साथ भारत रत्न दिया गया था। दूसरे थे, उनका नाम क्या था? सी राजगोपालाचार्य। और तीसरे शख्स कौन थे? तीसरे शख्स का नाम बताएं। तीन लोगों को एक साथ जो है भारत रत्न दिया गया था, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, ठीक है, और सी राजगोपालाचार्य। और तीसरे शख्स का नाम क्या था जिनको पहली बार भारत रत्न दिया गया था? थर्ड मेंबर कौन थे जिनको भारत रत्न दिया गया है?
वेरी गुड, तो आपको यह भी नाम याद रखना, सीवी रमन। अच्छा आप लोग बताइए अभी तक टोटल भारत रत्न कितने दिए गए हैं, टोटल कितने दिए गए हैं? तो आप बोलना 48। कितनी महिलाओं को भारत रत्न दिए गए हैं? तो 6 वुमेन जो है भारत रत्न पाई है। पहली महिला कौन थी जिसे भारत रत्न दिया गया था, उनका नाम बताएं। 6 वुमेन को जो है भारत रत्न मिला है। और पहली महिला कौन थी जिनको भारत रत्न दिया गया? राइट आंसर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में बताइए कि सबसे पहला भारत रत्न किस महिला को दिया गया है, बताइएगा। वेरी गुड, इंदिरा गांधी को जो है सबसे पहले भारत रत्न दिया गया था महिला के क्रम में। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, अगला सवाल और फटाफट करते हैं। In which article of the Indian constitution, ठीक है, यदि आपसे कहा जाए of the constitution the provision for reservation of schedule caste in the Lok Sabha, यदि आपसे कहा जाए लोकसभा में जो है, जो आपने सुना होगा कि एससी वर्ग या एसटी वर्ग के रिजर्वेशन को जो है एक्सटेंड कर दिया गया है, एससी मतलब शेड्यूल कास्ट का रिजर्वेशन जो लोकसभा में है किस आर्टिकल में दिया गया है, राइट आंसर दें। तो बहुत ही प्यारा सवाल है, आपको याद रखना है आर्टिकल 330। आर्टिकल 331 में क्या है, तो आप बोलना यहां पर जो है एंग्लो इंडियन की जो है बात कही गई है, एंग्लो इंडियन की बात जो है कही गई है। यहां पर क्या है, तो एससी एसटी के रिजर्वेशन की जो है बात कही गई है। और 333 में क्या है, एंग्लो इंडियन की बात जो है विधानसभा के लिए कही गई है। लोकसभा में 2 एंग्लो इंडियन का अपॉइंटमेंट जो है यहां से होता है और वो खत्म की गई व्यवस्था है। यहाँ पर Anglo Indian in legislative assembly, मतलब भारत के जो राज्य विधानसभाएं हैं वहां पर जो है एंग्लो इंडियन को जो है गवर्नर एक अपॉइंट करेगा, इसकी बात जो है 333 में कही गई है। ठीक है, तो याद रखना यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट कुछ आर्टिकल हैं और ये आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल आप सबके सामने, हु, हु फाउंडेड पाटलिपुत्र? आप बताइए पाटलिपुत्र जो है आप जिसे अभी जो है प्रेजेंट में पटना शहर के नाम से जानते हैं, राइट आंसर दीजिए। इसका फाउंडर जो है किसे कहते हैं, किसने इसको पाट पाटलिपुत्र को किसने बसाया था, राइट आंसर दें।
तो आपको याद रखना उदयन जो है, ठीक है, ये हर्यक वंश का राजा हुआ है और इसने जो है पाटलिपुत्र को बसाया हुआ था एज ए राजधानी। यहां पर याद रखना हर्यक डायनेस्टी, हर्यक वंश सबसे पहला जो है आता है यहाँ पर और मगध साम्राज्य की स्थापना करता है, ठीक है। और हर्यक वंश का पहला राजा जो है कौन होता है, तो उसका नाम है बिंब बिंबिसार। और बिंबिसार का बेटा जो है कौन होता है छोटे भाइयों, तो आपको पता है अजात शत्रु। अजात शत्रु, अजात शत्रु का बेटा कौन होता है, ये पितृहंता वंश है उदयन। और उदयन ने ही, यदि आपसे पूछा जाए छोटे भाइयों, तो इसको जो है उदयन ने ही पाटलिपुत्र नामक शहर जो है बसाया हुआ था, जो आपकी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन उदयन। अगला सवाल यहाँ पर, in the article of the constitution, Indian constitution, the right to equality, यदि आपसे कहा जाए फाइव आर्टिकल जो है जो समानता के अधिकार में आते हैं वो कहां से कहां तक है, राइट आंसर दें। समानता के अधिकार के जो पांच आर्टिकल हैं कहां से कहां तक वो लिखित है, राइट आंसर दें। मूल अधिकारों से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन है। हिंदी वाले हिंदी को पढ़े बहुत ही ध्यानपूर्वक कि भारतीय संविधान में समानता का जो अधिकार है, ठीक है, उसमें पांच अनुच्छेद आते हैं, वो कहां से कहां तक आते हैं, तो आप बोलना आर्टिकल चौदह से लेकर के जो है अठारह तक जो आर्टिकल दिए गए हैं यही समानता के अधिकार में आते हैं। आर्टिकल चौदह जो है किस बारे में डील करता है, तो आप बोलना विधि के समक्ष समता, इक्वलिटी बिफोर लॉ की बात करता है। आर्टिकल यदि आपसे कहा जाए छोटे भाई फिफ्टीन किसकी बात करता है, तो आप बोलना no discrimination, race, caste, gender, birth place और रिलीजन के आधार पर कोई भेदभाव ना हो, ठीक है। आर्टिकल सोलह जो इक्वल अपॉर्चुनिटी की बात करता है, मतलब अवसर की समानता, मतलब जो भी आप लोग मतलब कहीं पर भी काम करने का अवसर मिले सबको समान मिले, इक्वलिटी अपॉर्चुनिटी की बात जो है करता है। आर्टिकल 17 जो है एबॉलिश अनटचेबिलिटी, यदि आपसे कहा छुआछूत, अस्पृश्यता की अंत करने की बात आर्टिकल 17 करता है। आर्टिकल 18 छोटे भाइयों, तो आर्टिकल 18 जो है ये आर्टिकल कहता है एबॉलिश टाइटल्स, किसी प्रकार की उपाधियों का जो है अंत होना चाहिए, सिर्फ एकेडमी उपाधियां और जो सेना की उपाधियां वही बस रहनी चाहिए। तो ये जो सारे आर्टिकल हैं ये समानता के अधिकार की बात जो है करते हैं। और ये जो है 14 से 18 तक जो है राइट टू इक्वलिटी की बात जो है की गई है, विधि के समक्ष समता, race, religion, caste, birth place, gender के आधार पर कोई भेदभाव ना हो, इक्वल अपॉर्चुनिटी, अनटचेबिलिटी और टाइटल्स का जो है अंत होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल यहां पर, where will the international gas summit जो है, अभी हाल ही में दुनिया में एक जगह है जहां पर बहुत बड़ा गैस का रिजर्व पाया गया है और उस देश ने कहा चलो जल्दी सभी लोग आओ मैं एक गैस सबमिट करता हूं। आप बताइए वह देश कौन सा है, राइट आंसर दीजिएगा।
वेरी गुड। आप बताइए कि इंटरनेशनल गैस समिट 2023 कहां पर हुई है, गैस को लेकर के, ठीक है। तो आप बोलना ये तुर्की में हुई है, क्योंकि तुर्की में जो है ये ब्लैक सी के किनारे पड़ता है, काला सागर के किनारे पड़ता है, और यहीं काला सागर के किनारे तुर्की में जो है बहुत बड़ा जो है गैस रिजर्व जो है पाया गया है। इसलिए इसने पूरी दुनिया को बुलाया कि भाई आइए, ब्लैक सी में मुझे बहुत बड़ा जो है गैस का भंडार मिला है, अब बताइए किस तरीके से हम जो है इसको रेगुलेट करेंगे, मतलब वाणिज्य के रूप में ले जाएंगे। लार्जेस्ट नंबर ऑफ ऋग्वेदा, छोटे भाइयों आपको पता है हमारे चार वेद हुए हैं, ठीक है, वैदिक एरा में सबसे largest number of Rigveda hymns devotee to, आप बताओ सबसे ज्यादा ऋग्वेद में किस देवताओं की स्तुति के लिए सूक्त या हाइम्स दी गई है? राइट आंसर देना। कौन सा देवता ऋग्वेद में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, ऋग्वैदिक देवता? वेरी गुड छोटे भाइयों, राइट आंसर दो, इंद्र देवता। कितने सूक्त दिए गए हैं? तो दो ढाई सौ। और फिर उसके बाद इंद्र के बाद नंबर आता है किसका? अग्नि देवता का। सबसे महत्वपूर्ण देवता जो है ऋग्वेद में, और उनका नाम क्या? इंद्र देवता। और इनके ऊपर जो है 250 हैम्स जो है दी गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल यहां पर, अगला सवाल, for the Harappan culture site in the position which of the following is not correctly match. आप बताइए इंडस वैली सिविलाइजेशन के कुछ स्थल हैं, ये आपके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है। आप बताइए इनमें से गलत मैच कौन सा कर रहा है, वो उस राज्य में या उस जगह लोकेटेड नहीं है, तो आप बताइए गलत चुनाव करिए। हड़प्पा संस्कृत के स्थलों में आप बताइए इनमें से किसकी स्थिति सही सुमेलित नहीं है, मतलब वो करेक्ट नहीं है। जैसे आपको पता है हड़प्पन सभ्यता की सबसे जो है पश्चिम वेस्टर्न ईस्टर्न सॉरी साइड जो है वो आलमगीरी है, वो उत्तर प्रदेश में है कि नहीं है। बनावली आपकी हरियाणा में स्थल पड़ता है कि नहीं है। दैमाबाद महाराष्ट्र में जो सबसे साउदर्न साइट है, है कि नहीं है। राखी गढ़ी जो है राजस्थान में जो सबसे बड़ी साइट है पड़ती है कि नहीं है। तो राइट आंसर का चुनाव करें कौन गलत है, तो डी गलत है, क्योंकि अभी राखी गढ़ी चर्चा में भी है और राखी गढ़ी जो है कहां पर है, तो यह आपका हरियाणा में ही पड़ता है। कहां पर पड़ता है, तो राखी गढ़ी और बनावली दोनों हरियाणा पड़ते हैं। यदि आपसे राजस्थान की साइट पूछे तो मोस्ट इंपॉर्टेंट साइट है कालीबंगा, जो आपकी परीक्षा में आती है, तो आपको हमेशा ध्यान रखना, ये कभी भी आपसे सवाल पूछा जा सकता है। तो कालीबंगा नामक साइट जो है ये कहां पर पड़ती है, आपकी राजस्थान में लोकेटेड है कालीबंगा, इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाएगा। बाकी ये चारों साइट जो है याद रखना। अब यदि आपसे सवाल आ जाए कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो ये त्रिभुजाकार है संरचना, इसकी सबसे ऊपर साइड कौन सी है, तो आपको याद रखना है मांडा, जब चेनाब नदी के किनारे वहां पर पड़ती है। यहां पर यदि आपसे कहा जाए सुत कांगेडोर, सुत कांगेडोर, और ये सुत कांगेडोर जो है पाकिस्तान के बलूच प्रांत में जो है पड़ते वाली जो है सबसे पश्चिमी साइट है। दक्षिणी साइड जो है कौन सी है, तो आपको यहां पर ध्यान देना है, दक्षिणी स्थल जो है उसका नाम है दैमाबाद, और दैमाबाद जो है महाराष्ट्र में जो है पड़ता है।
पश्चिमी साइड जो है कौन सी, सॉरी पूर्वी साइड कौन सी है, तो आप बोलना आलमगीरपुर। और आलमगीरपुर जो है ये कहां पर पड़ती है, हिंडन नदी के किनारे जो है, ये आपको याद रखना। ये जो है सबसे, ये चारों स्थल जो है अलग अलग है। सबसे उत्तर, सबसे नॉर्दर्न साइड मांडा जो कि चेनाब नदी जम्मू कश्मीर, सबसे दक्षिणी साइड दैमाबाद गोदावरी नदी की सहायक नदी, ये सुतकांगेडोर दास्क नदी के किनारे बलूचिस्तान प्रांत में, और हिंडन नदी के किनारे मेरठ के पास आलमगीरपुर जो है सबसे पूर्वी स्थल जो है ईस्टर्न साइड है। तो ये जो है चारों साइड आपको और याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल छोटे भाइयों, राइट आंसर दें। Which date is known as, यदि आपसे कहा जाए डायबिटीज डे, आप बताइए यहां पर कौन सी तारीख जो है जो डायबिटीज डे के रूप में, मधुमेह रोगियों के रूप में जो है लोगों को अवेयर करने के लिए मनाई जाती है। राइट आंसर दे। बहुत ही इस समय खतरनाक बीमारी है। वॉइस म्यूट हो रही है? नहीं, सब कुछ तो सही है, सब कुछ तो सही है, ऑल ओके ना छोटे भाइयों। सेशन को यार आप लोग लाइक नहीं कर रहे हो, अरे यार तुम लोगों का अपना रौला है, लाइक नहीं करते हो, वेरी गुड। तो आपको यार मधुमेह रोगियों को लेकर के जो विशेष दिवस होता है ये जो है चौदह नवंबर को होता है, ठीक है, चौदह नवंबर को जो है ये दिवस जो है मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना कि डायबिटीज पेशेंट को लेकर के अवेयर करने के लिए जो है विशेष दिवस जो है कब होता है, चौदह नवंबर को जो है मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल यहाँ पर, which of the following river among the following, ठीक है, रेफर्ड, यदि आपसे कहा एज ए, ठीक है, मातोतमा, देवीतमा, नदीतमा, आप बताइए ऋग्वेद में किस एक नदी को जो है मातोतमा, देवीतमा और आपसे यहां पे पूछा जाए नदी तमा कहा गया है। राइट आंसर दे। वेरी गुड, वेरी गुड अभी अनी, वेरी गुड मेरे छोटे भाई, बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं आप सभी लोग। सभी छोटे भाई और बहनों बिल्कुल शिद्दत से पढ़ाई करते रहो, सफलता आपके करीब आ रही है, मतलब मंजिल जो है आपके करीब आ रही है। मंजिल गवर्नमेंट जॉब है और वो यहां पर है। आपने चलना यहां से शुरू किया है, ठीक है, चलते रहने से मिलेगा, पास आएगी मंजिल, अपने आप पास आएगी। और जो चलने के बाद मुड़ रहे हैं बार बार, ठीक है, तो उनकी मंजिल उनसे दूर चली जाएगी, फिर से वो चलना शुरू करेंगे, लगातार आपको चलना पड़ेगा। वेरी गुड, बहुत ही प्यारा सवाल है। नदी तमा, मातो तमा और देवी तमा जो है किसे कहा गया है, तो आप लोग बोलना सरस्वती नदी, जो सबसे महत्वपूर्ण नदी है, इसको कहा गया है। वहीं पर यदि आपसे कहा जाए सिंधु नदी को क्या कहा गया, तो आप बोलना सिंधु नदी को वैदिक ग्रंथों में, सॉरी इसमें वैदिक ग्रंथों में जो है हिरण्यानी जो है कहा गया है, ठीक है। वितस्ता जो है किसे कहा गया है, तो ये झेलम नदी का जो है नाम है, झेलम रिवर को जो है वितस्ता कहा गया है। हिरण्यानी जो है किसका नाम है, तो आप बोलना सिंधु नदी को हिरण्यानी कहा गया है। इसके अलावा यदि आपसे कहा जाए छोटे भाइयों जैसे झेलम, झेलम, झेलम नदी को मैंने बताया यहां पर कि वितस्ता कहा गया है, झेलम का मतलब वितस्ता। यदि आपसे कहा जाए यहां पर झेलम के बाद चेनाब, चेनाब नदी को जो है क्या कहा गया है? तो अस्कनी कहा गया है। ऋग्वैदिक ग्रंथों में चेनाब नदी को क्या कहा गया? अस्कनी कहा गया है। ठीक है, रावी नदी को जो है वैदिक ग्रंथों में क्या कहा गया? तो परसनी के नाम से जाना गया है। वैदिक ग्रंथों में जो है परसनी कहा गया है। व्यास नदी को जो है किस नाम से जाना गया है? तो व्यास नदी को जो है विपाशा कहा गया है, विपाशा कहा गया है। सतलज नदी जो एक महत्वपूर्ण नदी है ऋग्वैदिक काल में, सतलज, सतलज नदी को जो है तो आप बोलना सतुद्री कहा गया है, सतुद्री के नाम से जाना गया है। तो ये भी आपके इंपॉर्टेंट डेट जो नाम है जो आपको याद रखने हैं, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज। और सिंधु नदी को जो है हिरण्यानी के नाम से जो है जाना जाता था। सरस्वती नदी जो है सबसे महत्वपूर्ण नदी है और इसी नदी को जो है देवी तमा, मातो तमा और नदी तमा के नाम से जो है जाना गया है। इंपॉर्टेंट है ये सारे नाम जो है याद रखना। क्लियर छोटे भाइयों? अरे बिल्कुल यार छोटे भाई, बिल्कुल सफलता मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। मेरा आशीर्वाद ही मेरा साथ आपके लिए काफी जरूरी है। वर्ल्ड मोस्ट जो है पावरफुल पासपोर्ट जो है किस देश का है? हेनली पासपोर्ट इंडेक्स में। हेनली पासपोर्ट इंडेक्स जो है हर साल जो है रिलीज करता है Henley and partner. Henley and partner जो है इस पासपोर्ट इंडेक्स को जो है जारी करता है। सबसे पावरफुल जो है पासपोर्ट किस देश का है? तो आप बोलना सबसे ज्यादा पावरफुल पासपोर्ट जो है वह आपके जापान देश का है। इसके पासपोर्ट का स्कोर जो है एक सौ तिरानवे स्कोर है। स्कोर का मतलब क्या होता है कि एक सौ तिरानवे देशों की यात्रा जो है इसके पासपोर्ट लेकर के लोग कर सकते हैं विदाउट वीजा। और आप वहां जाकर के दिखाएंगे कि मैं जापानी नागरिक हूं तो कहेंगे कोई बात नहीं है, आप आए हुए हैं, क्या करना चाहते हैं, हॉलीडे, ठीक है जाइए आप एंजॉय करिए, आपको दस दिन का हम देते हैं। तो यहां पर जो सबसे मोस्ट पावरफुल जो पासपोर्ट है वह जापान का है और जापान के बाद जो सेकेंड नंबर है वह सिंगापुर का है। जापान के बाद जो है सेकेंड नंबर लगातार हेनली पासपोर्ट के आंकड़ों में जो है सिंगापुर रहा है। बात यदि हम भारत की करें, जापान तो यहां पर सबसे मोस्ट पावरफुल पासपोर्ट है, भारत की रैंक जो है हेनली पासपोर्ट में कितनी है? तो आप बोलना एट्टी फिफ्थ रैंक है। और 58 कंट्री का ही हमारे पास स्कोर है कि हमारे पास ज्यादा स्कोर अच्छा नहीं है हमारा, मतलब हम जो है ज्यादा से ज्यादा अंठावन कंट्री या संतावन कंट्री में ही विजिट कर सकते हैं, वरना किसी ऐसे देश में चले जाएं तो कहेंगे अच्छा तुम बिना बुलाए कैसे चले आए भाई, तुम्हें कोई वीजा नहीं मिलेगा, पहले वीजा लेकर के आओ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल यहाँ पर, ठीक है, नेशनल वोटर डे जो है हर साल कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय मतदाता दिवस, राइट आंसर दीजिएगा, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? ये आपके सारे क्वेश्चन आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, चाहे आप सीजीएल दे रहे हो, सीएचएसएल दे रहे हो, ठीक है, राइट आंसर दें बस। बहुत ही प्यारा सवाल है छोटे भाइयों, ठीक है, तो आप सभी लोग यहां पर राइट आंसर कर रहे हैं 25 जनवरी। 25 जनवरी को क्या होता है? तो आप बोलना वोटर डे होता है। अब सवाल यहां पर है 25 जनवरी को और कौन सा दिवस होता है वोटर डे के अलावा और कौन सा दिवस होता है, पहले बताओ। 23 जनवरी को मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पराक्रम दिवस होता है। पराक्रम दिवस का मतलब है कि यहां पर जो है सुभाष चंद्र बोस का बर्थडे।
तेईस तारीख को हर साल होता है पराक्रम दिवस। चौबीस जनवरी को क्या होता है? तो आप बोलना नेशनल गर्ल्स चाइल्ड डे जो है, गर्ल्स चाइल्ड डे होता है। और इसी दिन जो है इंटरनेशनल, ठीक है, अंतरराष्ट्रीय शिक्षा दिवस भी होता है, इंटरनेशनल एजुकेशन डे भी इसी दिन होता है, इंटरनेशनल एजुकेशन डे भी जो है इसी दिन होता है, ठीक है, अंतरराष्ट्रीय शिक्षा दिवस भी इसी दिन होता है। पच्चीस तारीख को क्या होता है? तो आपने कहा कि राष्ट्रीय वोटर डे होता है और इसी दिन जो है नेशनल टूरिज्म डे भी होता है। कौन सा होता है छोटे भाइयों? नेशनल टूरिज्म डे भी होता है, टूरिज्म डे भी होता है। अगला छोटे भाइयों, यदि आपसे कहा जाए छब्बीस जनवरी, और छब्बीस जनवरी को कौन सा दिवस होता है? तो आप बोलना कि रिपब्लिक डे होता है। और इस बार रिपब्लिक डे कौन सा मनाया गया था छोटे भाइयों भारत में? गणतंत्र दिवस। तो रिपब्लिक डे जो है चौहत्तरवां रिपब्लिक डे मनाया गया, ये भी ध्यान देना, चौहत्तरवां। और इस बार के चीफ गेस्ट कौन रहे हैं उनका नाम बताना, इजिप्ट के वो राष्ट्रपति रहे हैं। तो सत्ताईस जनवरी को कौन सा दिवस होता है? तो आप बोलना सत्ताईस तारीख को इस बार जो है डाटा प्राइवेसी डे जो है मनाया गया है, डाटा प्राइवेसी डे जो है मनाया गया है। तीस तारीख को कौन सा दिवस होता है? तो आप बोलना लेप्रोसी डे जो है, कुष्ठ रोग को लेकर के जो है विशेष दिवस जो है मनाया जाता है। इस बार जो है लेप्रोसी डे लास्ट सैटरडे को होता है, संडे को होता है, लेप्रोसी डे जो है मनाया गया। तीस तारीख को और कौन सा दिवस होता है? तो आप बोलना इसी दिन जो है शहीदी दिवस जो है मनाया जाता है। महात्मा गांधी का निधन जो है तीस जनवरी को हुआ था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सवाल हैं जो आपकी परीक्षाओं में आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी चले। हाँ, अंतरराष्ट्रीय कस्टम डे होता है, रिपब्लिक डे भी इसी दिन होता है, इसी दिन अंतरराष्ट्रीय कस्टम डे भी होता है। ये नहीं बताया क्या? अच्छा, यही तो बताना था। इसी दिन छब्बीस जनवरी को पूरे विश्व में इंटरनेशनल कस्टम डे होता है, इंटरनेशनल सीमा शुल्क को लेकर के custom day. Next, which state won the UN Habitat World Habitat Award जो है, यूएन हैबिटेट के द्वारा जो है किस देश ने, यूएन हैबिटेट नामक जो संस्था है, यूनाइटेड नेशन हैबिटेट प्रोग्राम जो है, उसने वर्ल्ड हैबिटेट हैबिटेट अवार्ड जो है एक जागा नाम की स्कीम को दिया है। ये जागा स्कीम का संबंध किस राज्य से? राइट आंसर देना, बताइए, राइट आंसर देना। बहुत ही प्यारा सवाल है। तो आपको यह रखना कि उड़ीसा, उड़ीसा को जो है इस बार जो है भारत का यह राज्य उड़ीसा, इसका एक यहां पर जागा जागा स्कीम के तहत जो है ये जो भी लोग जो हैं जो फुटपाथ में रहते हैं, जिनके घर नहीं है, उन सबको जो है झुग्गी झोपड़ियों को जो है अच्छे हैबिटेट और घर देने की बात जो है जागा स्कीम के तहत की गई है। ये उड़ीसा राज्य को ही इस अवार्ड से जो है सम्मानित किया गया है दो हज़ार तेईस में। इंपॉर्टेंट है, आपकी परीक्षाओं में आएगा। अगला, road transport and highway ministry के द्वारा, हमारे जो road transport and highway ministry के द्वारा जो है रोड सेफ्टी वीक मनाया गया, किस तारीख को मनाया गया है, कौन से महीने पर रोड सेफ्टी वीक मनाया गया? राइट आंसर दीजिएगा।
वेरी गुड। तो रोड सेफ्टी वीक जो है यह जो है जनवरी के महीने पर मनाया गया है। कब से कब तक? तो आप बोलना एक से ग्यारह से लेकर के सत्रह जनवरी 2023। ठीक है, नेक्स्ट अगला सवाल, अकॉर्डिंग टू द इकोनॉमिक, यदि आपसे कहा जाए according to the economic league table 2023 के द्वारा इसने एक डाटा रिलीज किया और which is the year India will become world third, यदि आपसे कहा जाए largest economy and super power, ठीक है, इकोनॉमिक सुपर पावर। आप बताओ अभी हाल ही में इकोनॉमिक लीग नाम की एक संस्था जो है उसने अपने इकोनॉमिक लीग टेबल नाम की संस्था ने जो है अपने 2023 के लिए आंकड़े जारी किए और कहा कि भारत जो है दुनिया भर की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने वाला है। ठीक है, और ये कब तक बनने वाला है सुपर पावर? दुनिया की तीसरी सुपर पावर बनेगा। और कब के लिए ये डाटा दिया गया? 2037 के लिए। इन्होंने कहा कि भारत 2037 तक जो है दुनिया की वर्ल्ड की तीसरी सुपर पावर जो है इकोनॉमी के लिए में बन जाएगा। अरे वाह, तब तो पैसा ही पैसा होगा हम सबके पास। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, which of the following is not, यदि आपसे कहा जाए करेक्टली मैच, ये कुछ महाजनपद हैं और इनमें से गलत है, मतलब कि कुछ महाजनपद हैं और उनकी राजधानियां हैं, जैसे कंबोज उसकी राजधानी हाटक है, असमक की पोटन है, सूरसेन की कौशाम्बी है, कौशल की श्रावस्ती है, बट एक गलत है, तो गलत का चुनाव करके सही उत्तर तक पहुंचे। राइट आंसर दें। नहीं भाई, सूरसेन जो है ये कौशाम्बी नहीं है, सूरसेन की जो राजधानी है ये मथुरा की जो है राजधानी है, इसका संबंध जो है मथुरा महाजनपद से है, तो यही गलत था, कौशाम्बी नहीं है। ठीक है, सूरसेन जो है इसका संबंध जो है सूरसेना, ठीक है, महासमति साम्राज्य और सूरसेना, तो सूरसेन मथुरा जो है जनपद था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल छोटे भाइयों, व्हिच रॉकेट लॉन्च फाइव, यदि आपसे कहा जाए फाइव जी स्टारलिंक, चौवन नहीं, स्टारलिंक जो है रॉकेट, अभी हाल ही में स्टारलिंक जो है जो कि इंटरनेट मुहैया करने वाली एक संस्था है, उसने जो है फाइव जी स्टारलिंक रॉकेट को लॉन्च किया। किस एक यदि आपसे कहा जाए रॉकेट लॉन्चर से लॉन्च किया गया है, ठीक है, स्टारलिंक रॉकेट लॉन्च किए हैं, किस रॉकेट से जो है ये स्टारलिंक जो रॉकेट है इनको लॉन्च किया गया है? छोटे भाइयों राइट आंसर दीजिए, बहुत ही प्यारा सवाल है। तो आप बोलना फाल्कन नाइन से, ये जो है स्पेस एक्स के द्वारा जो है स्पेस एक्स ने जो है इनको लॉन्च कराया है, जो कि एलॉन मस्क की कंपनी है। नेक्स्ट अगला सवाल छोटे भाइयों, in December 2022 which country post office release a special stamp, ठीक है, commemorate 75th anniversary of India independence. हमारा जो इस बार 15 अगस्त को हुआ था, 15 अगस्त जो मनाया गया था वो जो है 75वीं वर्षगांठ थी, उसको लेकर के जो है यह कि यहां पर स्टाम्प जारी किया गया है। राइट आंसर दो, किसने जारी किया है बताओ, बहुत ही प्यारा सवाल है।
बहुत ही प्यारा सवाल है, वेरी गुड। यहां पर तो आप बोलना सर्बिया ने जो है लॉन्च किया था। अभी ये स्टाम्प जो रिलीज किया है भारत के लिए कि एक स्टाम्प है कि भारत का जो है पचहत्तर साल जो है बनाए गए हैं खासकर स्वतंत्रता के, तो ये सर्बिया ने लॉन्च किया था। तुक्का मत मारो, सब गलत कर रहे हो, ठीक है। जीवाका द फेमस फिजिशियन, जीवक जो है, जीवक एक फेमस फिजिशियन थे, इतिहास में आपने पढ़ा होगा महात्मा बुद्ध के समय पर, और वो किसके दरबार में शोभा बढ़ाया करते थे? जीवक किसके दरबार में रहने वाले जो है एक बहुत बड़े जो है चिकित्सक हुए जीवक। तो आप बोलना बिंबिसार के दरबार में रहा करते थे, और बिंबिसार ने ही अपने जीवक नामक जो है राजवैद्य को चंद प्रद्योत जो है थे, ठीक है, उज्जैन या अवंती के शासक, इनके यहाँ भेजा हुआ था, भेजा था जाकर के इलाज करके आओ, देखो राजा साहब को कौन सी बीमारी है, और इससे बहुत अच्छे संबंध बनते हैं। आपने देखा ना, डॉक्टरों की परामर्श यदि हम किसी को देते हैं तो उससे अच्छे संबंध बनते हैं। जैसे जब आप पता है भविष्य में जॉब लग जाएगी, ठीक है, हमारी बहू को लेकर के ससुराल जाओगे, ससुराल में दूर वाली आंटी आकर के बोलेंगे कि लाला जी हमारे घुटने में दर्द हो रहा है, अरे आप बोलेंगे अरे दिल्ली में एक्चुअली में मैं उनके यहाँ पहले एक बार गया था, ठीक है, एक बार मैंने उनके यहाँ रेड भी डलाई थी, लगाई थी, तो वो काफ़ी मानते भी हैं क्योंकि उनका कुछ इनकम टैक्स में लफड़ा था तो मैंने काम किया था। आप उनके यहाँ जाकर दिखा लेना, जब वो चाची जाकर दिखाएंगे तो कहेंगे अरे वो बहुत अच्छा डॉक्टर बताते हैं, तो तुम्हारा जलवा कटेगा। तो डॉक्टर से मतलब कि क्या होता है कि दोस्ताना रिश्ते ज़्यादा मजबूत होते हैं। भारत में कल्चर आपने देखा होगा। तो इन्होंने जो है बिंबिसार ने जो है चंड प्रद्योत के यहाँ जो है एक डॉक्टर भेजा था, जीवक को ही भेजा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, recently Tata power, recently Tata power ने जो है, यदि आपसे कहा जाए रिन्यूएबल, ठीक है, will be setup 255 megawatt hybrid project जो है फॉर टाटा, ठीक है, पावर दिल्ली डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, लिमिटेड के लिए। आप बताइए छोटे भाई, अभी हाल ही में टाटा पावर रिन्यूअल ने रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर के, मतलब ऐसी ऊर्जा जिसका जो है हम प्रयोग करें लेकिन खत्म ना हो, मतलब जैसे सौर ऊर्जा है या इलेक्ट पवन ऊर्जा है, इस प्रकार से टाटा पावर रिन्यूएबल ने जो है Tata power Delhi distribution limited के लिए किस राज्य में जो है 255 मेगावाट की क्षमता का हाइब्रिड परियोजना लगाई है? मतलब यह राज्य उत्पादन करेगा और यहां तक पहुंचाएगा, दिल्ली तक पहुंचाएगा। ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर इस प्रोजेक्ट को लगाया गया है? ठीक है, तो बहुत ही प्यारा सवाल है यहां पर, ठीक है। यदि आपसे कहा जाए कि इसका सही उत्तर क्या होगा, कर्नाटक। कर्नाटक में जो है टाटा रिन्यूएबल ने जो है एक प्लांट लगाया है जिसमें 255 मेगावाट जो है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाएगी और वह इलेक्ट्रिसिटी दिल्ली भेजी जाएगी, ठीक है। तो दिल्ली के लिए ये जो है प्रोजेक्ट लगाया गया है। सर आपके बारे में मैं बोल दूंगा कि जीतू भैया जाकर पढ़ लो, अरे वाह धन्यवाद, लेकिन पहले तुम सिलेक्शन ले लो तो अपने आप काम हो जाएगा। The president of India can dissolve Lok Sabha on the recommendation. आप बताइए राष्ट्रपति लोकसभा का विघटन करते हैं, ठीक है, लेकिन किसके एडवाइस पर करते हैं ये महत्वपूर्ण है, बताइए।
शिवानी बहन ऐसा कुछ नहीं है, जब ये पता नहीं चलता ना ज़िंदगी कहाँ जाएगी तो ये मान लो कि ज़िंदगी सही चल रही है। जब ये पता चलता है ज़िंदगी किसी और जा रही है तो वहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ी होती है। तुम एग्जाम की तैयारी कर रही हो, नियमित पढ़ाई करो, अपने आप तुम्हें ज़िंदगी रास्ते जो है दिखाने लगेगी। आप देखो, जैसे मान लो ये मंजिल है, थोड़ा देर के लिए मेरी बात को समझो, आप यहाँ से चल रहे हो। अब कई बार होता है जब हम किसी रास्ते में चलते हैं, किसी शहर जाना होता है अपने गांव से निकल करके या कस्बों से निकल करके, तो काफी दूर तक तो शहर दिखता नहीं है, तो क्या मंजिल से मुड़ आना चाहिए कि अरे शहर तो है ही नहीं आगे, ठीक है। लेकिन क्या होता है, जैसे आपके पूर्वगामी लोग जो होंगे, जैसे मान मैं उस रास्ते से गया तो मैंने बताया भैया तुम चलते जाओ तुम्हें शहर मिल जाएगा। तुम लोग कहोगे नहीं यार दिख नहीं रहा, मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि बहुत जिंदगी में उलझन है, इतनी ऊंचाई से देख रहा हूं, अब आगे गाड़ी लेकर के नहीं जाऊंगा। जबकि जाना तुम्हें आगे है तभी शहर तक पहुंचोगे। गांव से निकले हो, सड़क पे चल रहे हो, शहर तभी पहुंचोगे जब वहां तक जाओगे। भाई कोई ना कोई तो आपको बताया था कि इस रास्ते से जाना तभी शहर मिलेगा, आपके घर में कोई बताया होगा तो आप उस रास्ते पे चलते हो। तो उसी प्रकार से एज ए गार्जियन मैं आपको एक रास्ता दिखा रहा हूं कि आप नियमित पढ़ाई करते रहो और आपको ऐसा लग रहा है कि आपको शहर यहां पर दिख नहीं रहा है और आप यहां पर हो, आप चलते रहोगे ना तो अपने आप कुछ ऊंचाइयों के बाद जो है शहर आपको दिखने लगेगा कि आपकी मंजिल आपके करीब है। बस नियमित अपने काम को करें, नियमित अपने काम को करें। कोई भी बहन यहां पर पता है अपने आप को लो मत फील करो कि यार क्या होगा क्या नहीं होगा, सब अच्छा होगा, ठीक है। आपको पता है आपको शहर कैसे दिख जाएगा। मान लो अभी मुझे पैदल चलना हो, ठीक है, मान लो मैं दिल्ली मुखर्जी नगर में हूं, यहां से निकलूं हाईवे में, अब पैदल मुझे जाना हो कि भाई मुझे चंडीगढ़ पैदल जाना है, तो मुझे मैं चला जाऊंगा, फिर भी लगेगा लग रहा है मुड़ लेता हूं क्योंकि गलत रास्ते में तो नहीं हूं, या मैं सही जा पाऊंगा कि नहीं जा पाऊंगा, मंजिल बहुत दूर है, मतलब महीनों का सफर लग जाएगा, ठीक है। फिर भी मैं चलता जाऊंगा चलता जाऊंगा तो चंडीगढ़ आएगा कि नहीं आएगा? आएगा, क्योंकि चंडीगढ़ जो है पहुंचने के लिए मुझे वो सफर पूरा करना पड़ेगा, समझ रहे हो? तो मेरी बात को एक बहुत सिंपल तरीके से समझो कि आप ये नियमित मेहनत कर रहे हो तो आपकी परीक्षाओं में जो पूछे जाने वाले प्रश्न हैं उन तक आप पहुंच जाओगे और अच्छा स्कोर भी गेन करोगे, ठीक है। तो बस नियमित पढ़ाई करते रहो। चलिएगा, तो यहां पर लोकसभा तो छो, सभी छोटी बहनें निराश और परेशान ना हो। तो कैबिनेट के अप्रूवल के बाद जो है कोई भी काम राष्ट्रपति जो है करते हैं कैबिनेट के अप्रूवल के बाद, या आप जो है प्रधानमंत्री के रिकमेंडेशन के बाद भी ये करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल छोटे भाइयों, वेयर वाज द थर्ड जो है यहां पर नेशनल जो है एक कॉन्फ्रेंस हुई है, खास करके इन्वेस्टिगेशन एजेंसी 2023 के लिए। अब आप लोग राइट आंसर देना। <laughs> भैया मैं चंडीगढ़ में ही हूं, तो चंडीगढ़ में हो तो क्या करूं, तुम निकल करके आप सोच रहे हो मैं कहां जाऊं, अरे चंडीगढ़ में हूं, मेरा मतलब एग्जाम निकालने से है।
मैं देखो जो कंटेंट आप पढ़ रहे हो ना, जैसे मैं अपनी बात करूं जीएस में, तो मैं तुम्हें सही रास्ते का कंटेंट पढ़ा रहा हूं, कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं देता तुम्हारे कंटेंट में। जो एग्जाम का पैटर्न होता है उसका पूरा ध्यान रखता हूं, और जो मैं प्लस में पढ़ाता हूं उसमें भी मैं डीप जो है चीज़ें पढ़ाने की कोशिश करता हूं, क्योंकि मुझे भी पता है युद्ध कैसे जीते जाते हैं, क्योंकि मैं आज भी मैदान में डटा हूँ। तो एक बात तो समझो कि जो मैं कंटेंट पढ़ाता हूँ जीएस को लेकर के, उसमें सही रास्ता मैं आपको खुद बता रहा हूँ। आपसे बड़ा हूँ, निश्चित तौर पे दस साल तो बड़ा होऊंगा ही आप सभी से, तो मुझे पता है कि दस साल आगे जो है कौन से गलत रास्ते जो मैंने पकड़े थे और मंजिल में डिस्ट्रैक्शन हुआ था। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि आप जो कंटेंट पढ़ रहे हो लाजवाब पढ़ रहे हो, और आपको मैं जो है श्योरिटी देता हूँ, यदि आप नियमित क्लासें मेरी करोगे, ठीक है, जो अनअकैडमी प्लस में मैं कराता हूँ, तो आपको हंड्रेड परसेंट जीएस में पच्चीस में जो है बीस क्वेश्चन तो एनी हाउ जो है ऐसे पता है सात मिनट में कर दोगे, सात मिनट, दस मिनट भी नहीं कह रहा, पाँच से छह मिनट में ही बीस क्वेश्चन पच्चीस क्वेश्चन आपके राइट होंगे, चाहे वो एसएससी हो, चाहे आप देख लेना सीडीएस हो, चाहे आप स्टेट पीसीएस की बात हो, वहां पर भी मेरे स्टूडेंट लगातार चयनित हो रहे हैं। लगातार सीडीएस में भी अभी पेपर दे करके आए हैं और पहले भी पेपर दे करके आए हैं। सिलेक्शन और रिजल्ट आपके सामने है। ऑल इंडिया थर्ड रैंक भी मेरा स्टूडेंट ला चुका है, जो मुझसे सौ परसेंट जीएस पढ़ा है। तो इस तरीके से ही लोग हैं जो यहीं से पढ़ते हैं और यहीं से लाते हैं। इतने लोग इस बार सिलेक्ट हुए हैं, कुछ तो मैं जिनको जानता भी नहीं वो भी पढ़ करके सिलेक्ट हो जाते हैं, फिर बाद में पता चलता है कि भैया मेरा भी सिलेक्शन हुआ है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर ध्यान देना, बस नियमित पढ़ाई करो। तो जयपुर जो है ये याद रखना है। अब मुझे पता है ट्रेंड ऑफ क्वेश्चन जो है एग्जाम का क्या है, मैं उस पर काम करता हूं। मुझे रास्ता जो है ना, जैसे आप चल तो रहे हो, यहां से जाना है, तो ये ऐसा ना हो कि इस रास्ते से मुड़कर के जंगल की तरफ चले जाओ, तो मैं मुझे बस पकड़ करके चलना है बस। कई बार होता है ना कि आप बिल्कुल सही हाथों में हो, मैं इतना बस वादा करता हूं। देखो यार, मैं अपने आप को नैतिक जवाबदेह मानता हूं, यहां पर अकाउंटेबल मानता हूं कि यदि आप मुझे समय दे रहे हो और आपका आउटपुट नहीं निकल रहा है, यदि वाकई में आप पूरी निष्ठा से मुझे समय दे रहे हो तो रिजल्ट आपका होना चाहिए। उसके लिए नहीं मैं जवाबदेह हूं, ठीक है, मैं अपनी कमियां समझूंगा वहां पर, ठीक है। कोई भी अभी एजुकेशन के एरिए में, ठीक है, कोई भी ये नहीं कहता कि मैं जवाबदेह हूं आपका रिजल्ट ना हो। यदि आप मेरे साथ मेहनत करते हो तो मैं आपके लिए जवाबदेह हूं। आप पता है मुझे जब भी बोलोगे, फोन करोगे कि भैया ऐसा नहीं हुआ तो बताना, बस आप नियमित मेहनत करो। तो जयपुर में आपने देखा है अभी पीठासीन अधिकारियों का सम्मेलन हुआ था, यहीं पर जो हमारी इन्वेस्टिगेशन एजेंसियां हैं ना, एनआईए है जैसे, रा है अपनी, आईबी है, उन सबके चीफ का जो है सम्मेलन जो है वो भी जयपुर में ही हुआ है। तो जयपुर में ही पीठासीन अधिकारी जो होते हैं और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का भी यहीं पर जो है सम्मेलन हुआ है, ठीक है। विरासत जो है ये क्या है, कई बार सवाल यही आ जाता है। ए सेलिब्रेशन ऑफ 75, यदि आपसे कहा जाए hand women sari of India, sari महोत्सव जो है ये विरासत के नाम से जो है शुरू किया गया तीन से सत्रह जनवरी 2023 के बीच। कहां पर साड़ी महोत्सव, जहां पर भारत में विभिन्न प्रकार की साड़ियों को जो है प्रदर्शनी के माध्यम से जो है दिखाया गया है, क्योंकि आजादी के पचहत्तर साल पूरे हो गए थे। तो राइट आंसर दें कहां पर।
कहां पर? तो आप बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, न्यू दिल्ली इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि आपसे कहा जाए किलाविया वोल्केनो जो है, ठीक है, अभी हाल ही में किलाविया वोल्केनो जो है ये चर्चा में रही, न्यूज में रही, क्योंकि यहां पर वोल्केनो इरप्शंस हुआ। उसके अलावा माउंट मेरापी ये भी चर्चा में रही, मेरापी यहां पर भी अभी मार्च के महीने पर जो है वोल्केनो इरप्शंस हुआ है माउंट मेरापी। तो माउंट जो है किलाउला जो है ये कहां पर पड़ने वाला जो है एक ज्वालामुखी है जो विस्फोट हुआ है, किलाउला, किलाउआ, ठीक है। तो आपको याद रखना ये हवाई जो है यूएसए में पड़ता है, ठीक है, हवाई में पड़ता है, हवाई आइलैंड में पड़ता है। और ये माउंट मेरापी जो है कहां पर है, तो आपको ये भी याद रखना, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपका इंडोनेशिया में एक एक्टिव वोल्केनो है। अगला जो है मत्स्य जो महाजनपद है छोटे भाइयों, मत्स्य महाजनपद, सोलह महाजनपद थे छठवीं शताब्दी में, जब यहाँ पर लेटर वैदिक इरा जो है अंत होता है, नए नए राजाओं को उदय होता है, सोलह महाजनपद बनते हैं। उन सोलह महाजनपदों में मत्स्य महाजनपद जो है, राइट आंसर देंगे कहां पर पड़ता है, बताइए। तो आप बोलना राजस्थान में जो है मत्स्य महाजनपद था। इसकी राजधानी कहाँ थी? मत्स्य महाजनपद की राजधानी, तो आप बोला विराटनगर, विराटनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, Which ballistic missile has been approved for, यदि आपसे कहा जाए परचेज, ठीक है, by the ministry of defence, ठीक है, अभी हाल ही में जो है कौन सी बैलिस्टिक मिसाइल को परचेज करने के लिए जो है हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने जो है अप्रूवल दे दिया, राइट आंसर देना। रफी साहब बहुत ही प्यारा सवाल है, राइट आंसर दें।
ठीक है, तो आप लोग यहां पर याद रखना प्रलय नाम की मिसाइल को जो है हाल से जो है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से जो है खरीदने के लिए बात हुई है। एच ए एल हाल, ये जो है एक प्रकार का जो है संस्था है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, और यह जो है इस प्रकार की मिसाइलें जो है डेवलप कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल यहाँ पर, इन जनवरी 2023 chairmanship under the whose person chairmanship the centre government constituted a high power committee for the protection of the distinctive, ठीक है, culture, language and employment of Ladakh. आप बताइए यहां पर राइट आंसर दी, जनवरी 2023 में, ठीक है, केंद्र सरकार ने जो है लद्दाख की विशिष्ट संस्कृति को लेकर के रोजगार को लेने के लिए, रोजगार के हेतु जो है एक उच्चाधिकारी जो है समिति बनाई और समिति के अध्यक्ष या चेयरपर्सन किसे नियुक्त किया गया? तो आप लोग यहां पर नित्यानंद राय जो है, जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, इनको जो है नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल यहां पर, which of the following is not correctly match. आप बताइए यहां पर बीकानेर जो है सोलर पावर प्रोजेक्ट जो है, बीकानेर वही जगह है जहां पर कैमल फेस्टिवल हुआ था, तो राइट आंसर दें। Its foundation stone was laid virtually by Draupadi Murmu January 2023। The capacity of the project 1200 megawatt. This project यदि आपसे कहा जाए is being develop on 5000 एकड़ ऑफ लैंड नियर, यदि आपसे कहा जाए Bhandrewala village of Bikaner. The execution cost of this project चौवन सौ बानवे करोड़। तो इनमें से गलत ऑप्शन कौन सा है? तो आप बोलना यह जो प्रोजेक्ट है 1000 मेगावाट क्षमता का है, ठीक है, ना कि 1200। तो यही वाला ऑप्शन जो है नॉट करेक्टली मैच था। तो यहां पर इस परियोजना में जो है 1200 नहीं है, 1000 मेगावाट की क्षमता जो है उत्पादन करने की जो है बनाई गई है। और इस प्रोजेक्ट में इतना पैसा लगा है और इस प्रोजेक्ट में जो है द्रौपदी मुर्मू जी ने जो है यहां पर जो है इनोग्रेशन किया है। ये देखो सोलर एनर्जी का है, पहली बात ध्यान देना सोलर पावर के लिए है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अभी हाल ही में भारत में सबसे बड़ा सोलर पावर प्रोजेक्ट तो बीकानेर याद रखना, इसमें चौवन सौ बानवे करोड़ रुपए लागत जो है लगाई गई है। अगला सवाल यहां पर, गौतम बुद्धा वाज एलिवेटेड, ठीक है, elevated position of God during the period of, आप बताइए कि महात्मा बुद्ध ने किस अवधि के दौरान, ठीक है, भगवान के पद पर मतलब इक्वल जो है हो गए थे, मतलब भगवान बन चुके थे, किसके शासनकाल में गौतम बुद्ध को भगवान का दर्जा प्राप्त हुआ है? जी हाँ बताएं निशांत, एनी हेल्प होगी मैं बताऊंगा, wifistudy को लेकर के कोई भी हेल्प आपको चाहिए होगी तो, तो आप बिल्कुल याद रखना यहाँ पर कनिष्क, राजा कनिष्क का नाम याद रखना, तभी पता है जब कनिष्क थे तभी जो है चौथी बौद्ध संगीत जो है फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी। कहां पर हुई थी चौथी बुद्ध संगीति? तो आपको यह भी पता है कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। कहां पर हुई थी? तो कुंडलवन।
कश्मीर में हुई थी। और इस बौद्ध संगीत में वसुमित्र और अश्वघोष जो है प्रेसिडेंट और उप प्रेसिडेंट बनाए गए थे। और इस बुद्धिस्ट समिति में, काउंसिल में जो है हीनयान में बुद्धिज्म, हीनयान और महायान में बट गया था। और महायान के जो अनुयायी थे उन्होंने बुद्ध को जो है गॉड जो है मान लिया था कि भगवान बुद्ध जो है वो एक पुरुष नहीं है, बुद्ध जो है वो क्या है, एक गॉड है। और इनकी जो है महायानियों ने जो है मूर्ति पूजा जो है स्टार्ट कर दी थी कि इनकी जो है मूर्ति पूजा जो है स्टार्ट की थी। तो कुंडलवन कश्मीर कनिष्क के शासनकाल में हीनयान और महायान, हीनयान का मानना था कि भाई ये भगवान बुद्ध जो है, ये क्या हो गया, पार्ले जी कहाँ से आ गया भाई, एक मिनट भाई, बवाल हो गया था ये तो। सर आज के क्वेश्चन का लेवल हाई है। आपको अनअकैडमी में परचेज करने के लिए सिर्फ अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड करना है और अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड करके जी टेन कोड अप्लाई करना है और उसके बाद जो है आपको अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा और wifistudy के सारे एजुकेटर और मैं आपको जीएस पढ़ाता हुआ नजर आऊँगा। तो आप मेरे साथ अनअकैडमी प्लस में जीएस पढ़िएगा। आपको जी टेन कोड जो है अप्लाई करना है। National human traffic awareness day जो है कब मनाया जाता है? National human traffic awareness day, ठीक है। आप लोग बताइए कि हर साल जो है यूएसएस डे को मनाता है यूनाइटेड स्टेट। आप बताइए यहाँ पर कि यह राष्ट्रीय मानव अधिकारों को लेकर के, मानव जो तस्करी को लेकर के जो है जागरूकता दिवस मनाया जाता है कि मानव की खरीद और बिक्री को लेकर के। तो आप लोग बोलिएगा यहाँ पर छोटे भाई, नौ तारीख को जो है प्रवासी भारतीय दिवस होता है, प्रवासी भारतीय दिवस। इस बार जो है सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया, कहाँ पर? इंदौर में। और दस तारीख को क्या होता है? तो वर्ल्ड हिंदी डे होता है। और ग्यारह तारीख को क्या होता है? तो ये याद रखना, ग्यारह तारीख को ही राइट आंसर है, ग्यारह तारीख को ही नेशनल जो है ह्यूमन ट्रैफिकिंग का दिवस जो है होता है। दस जनवरी को क्या होता है? तो आप बोलना वर्ल्ड हिंदी डे होता है, ठीक है। वर्ल्ड हिंदी डे जो है यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है। बारह तारीख को क्या होता है? ग्यारह के बाद बारह जनवरी को, तो बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस होता है, ठीक है। यदि आपसे कहा जाए नेशनल यूथ डे के रूप में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, नौ दस ग्यारह बारह, मैंने आपको चार डे बता दिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस बार नेशनल यूथ डे जो है कहाँ पर मनाया गया? कर्नाटक में, हुबली में।
कर्नाटक हुबली में मनाया गया। प्रवासी भारतीय दिवस कहां पर मनाया गया? सत्रहवां था, इंदौर में मनाया गया है। राष्ट्रीय यदि आपसे कहा जाए यूथ दिवस कौन सा था? छब्बीसवां था, ट्वेंटी सिक्स, ये कर्नाटक में जो है मनाया गया है। इंपॉर्टेंट सवाल है, ये आपकी परीक्षाओं में बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल छोटे भाइयों, ठीक है, where is the national handicraft fair? आप बताइए यहाँ पर राष्ट्रीय जो है हस्त चीजों से बना हुआ जो है आपका जो है राष्ट्रीय हस्तशिल्प मेले का आयोजन जो है 2023 में जो है कहां पर आयोजित किया गया है? हैंडीक्राफ्ट जो है फेयर का आयोजन जो है किया गया। राइट आंसर दें। तो राष्ट्रीय जो है हैंडीक्राफ्ट डे जो है कहां पर? तो आप बोलना हैदराबाद में मनाया गया। Next, which state has announce to start, यदि आपसे कहा जाए कालसा, ठीक है, कालसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट, किस राज्य ने कलसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट जो है यहां पर परियोजना को शुरू किया है? कालसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट को जो है शुरू किया है। राइट आंसर दें। ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जहां पर ड्रिंकिंग वाटर जो है नाले से जो है निकाला जाएगा, मतलब पीने के लिए पानी उसको प्यूरिफाई किया जाएगा। और आपको बता दें कि धारवाड़ का जो एरिया है उधर जो है और बेलगांव का एरिया है वहां पर कर्नाटक में जो है ये नाला है कलसा बंदूरी नाला, इससे जो है पानी ड्रिंकिंग वाटर के लिए सप्लाई किए जाने की बात कही गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, अगला, which institution awarded eat right, यदि आपसे कहा जाए स्टेशन सर्टिफिकेट, आप बताइए ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेट जो है कौन प्रदान करता है? मतलब कि सही गुणवत्ता जो है रेलवे स्टेशन में जो होती है खाने को लेकर के, उसको लेकर के ईट राइट स्टेशन अवार्ड दिया जाता है। और ये कौन देता है? फसाई देता है, food safety standard authority of India, जो कि 2008 में बनाई गई। और अंडर किसकी आती है? तो आप बोलना ये बॉडी जो है अंडर आती है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, हमारे जो है स्वास्थ्य मंत्रालय के अंतर्गत आने वाली एक बॉडी है जो कि फूड से जुड़ी हुई चीजों को जो है गुणवत्ता पे जो है ध्यान देने का काम करता है। ठीक है, हमारे जो है स्वास्थ्य मंत्रालय के अंतर्गत आने वाली बॉडी है फसाई। और फसाई का मतलब क्या होता है? ऐप का मतलब food safety standard authority of India. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी आपने देखा बनारस रेलवे स्टेशन को जो है ईट जो है राइट स्टेशन का अवार्ड दिया गया है। विच आर्म फोर्स पहाड़, यदि आपसे कहा जाए प्रहरी, प्रहरी मोबाइल ऐप जो है लॉन्च किया, किस आर्म फोर्स ने जो है प्रहरी मोबाइल ऐप जो है लॉन्च किया है? उसमें जो है प्रहरी नाम का मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, इसका नाम बताएं।
अब ना यार एक्सप्लेन तो किया यहाँ पर, देखो food safety standard authority of India ने खाने की गुणवत्ता को लेकर के जो है ये अपना जो है एक डाटा मानक जो है तय करती है। अभी हाल ही में ईट राइट स्टेशन अवार्ड जो है फसाई ने दिया। Food safety standard authority of India 2008 में बनाई गई बॉडी है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आ जाओ, प्रहरी मोबाइल ऐप जो है किसने शुरू किया है? तो देखो हमारी जो आर्म पुलिस फोर्स है ना, जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम के अंतर्गत आती है, उसमें जो है बीएसएफ के द्वारा, जो कि 1965 में बनी एक संस्था वो है आर्म फोर्स है, जो हमारी ये सारी आर्म फोर्स है ये पैंसठ में बनी है। इसने जो है इसको 1965 में बनी संस्था को जो है बीएसएफ ने जो है, जो कि अंडर आती है ministry of minister of home के अंतर्गत, मिनिस्ट्री ऑफ होम के अंतर्गत आती है, इसने जो है प्रहरी ऐप लॉन्च किया है। बीएसएफ जो है हमारे जो है बॉर्डर खास करके पाकिस्तान और बीएसएफ की गार्डिंग कहां पर होती है, पाकिस्तान और यहां पर बांग्लादेश बॉर्डर पे या रेड क्लिफ लाइन पे जो है गार्डिंग करती है। तो यहाँ पर रेड क्लिफ लाइन पड़ती है, इन दोनों के बॉर्डर को जो है रेड क्लिफ लाइन बोलते हैं, और रेड क्लिफ लाइन पे जो है गार्डिंग करने का काम जो है करती है। और रेड क्लिफ लाइन जो है छोटे भाइयों कब खींची गई थी? सत्रह अगस्त, सत्रह अगस्त को जो है, ठीक है, सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है रेड क्लिफ लाइन जो है खींची गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल यहाँ पर चलते हैं। दी वर्ड परख, यदि आपसे कहा जाए अभी हाल ही में एक वर्ड है चर्चा में परख, सम टाइम इन न्यूज, आप बताइए परख का मतलब जो है क्या है, किस क्षेत्र से संबंधित है ये न्यूज जो है अभी समाचारों में एक परख शब्द जो है आया, ये किस चीज, इसका फुल फॉर्म जिसको पता होगा राइट आंसर दे। तो परख का मतलब है यदि आपसे कहा जाए छोटे भाइयों, performance assessment review analysis to knowledge for, यदि आपसे कहा जाए हॉलिस्टिक डेवलपमेंट। अब आप लोग इसका मतलब समझ आए कि परख जो है किस एरिया से संबंध रखती है। भाई गलत आंसर कर रहे हो तब भी फुल फॉर्म पढ़ने के बाद भाई परफॉर्मेंस असेसमेंट रिव्यू और एनालिसिस किस में होता है, एजुकेशन में होता है। तो ये जो है शिक्षा के क्षेत्र में जो है भारत में जो है उन्नत लाने के दिशा में जो है खास करके हायर एजुकेशन में जो है डेवलपमेंट, हॉलिस्टिक डेवलपमेंट इंश्योर करने के लिए जो है परख नाम की पहल को जो है शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल यहाँ पर, which word has been declare, ठीक है, Merriam Webster, Merriam Webster as the word of the year 2022। एक मेरियम वेबस्टर नाम की जो है एक डिक्शनरी है, आप लोग जानते होंगे यहाँ पर मरियम वेबस्टर, इसने जो है वर्ड ऑफ द ईयर जो है 2022 का किसे डिक्लेयर किया है? तो आप बोलना गैस लाइटिंग को जो है डिक्लेयर किया है। गॉबलिन मोड तो ये तो आपको पता ही है, गॉबलिन मोड जो है ये तो पुराना वर्ड है और आप शायद ना पूछा जाए तो आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑक्सफोर्ड ने जो है डिक्लेयर किया था। अगला सवाल छोटे भाइयों यहाँ पर, which of the following is not correctly match, इनमें से कौन सा नहीं करेक्टली मैच है? World minority right day, world AIDS day, world animal day, world food day. आप बताइए कौन सी तारीख जो है गलत मैच कर रही है, चारों को ध्यानपूर्वक पढ़ें।
तो आप ये देखो, ये पहला सही है, ये दूसरा सही है। वर्ल्ड एड्स डे दिसंबर में होता है, वर्ल्ड एनिमल डे जो है चार अक्टूबर को होता है, और वर्ल्ड फूड डे जो है ये सोलह अक्टूबर को होता है। तो यही वाला ऑप्शन जो है ये ग्यारह अक्टूबर गलत था, ये सोलह अक्टूबर, तो यही वाला जो है गलत था। मतलब गलत वाला हमें निकालना था, और गलत कौन सा था? वर्ल्ड फूड डे, ये सोलह अक्टूबर को होता है, ना कि ग्यारह अक्टूबर को। Next, who has won the title Khelo India, यदि आपसे कहा जाए यूथ गेम्स 2022 मेंस हॉकी जो है अंडर 18 जो है क्वालिफाइड में जो है किस टीम ने जीता हुआ है? यदि आपसे कहा जाए मेंस हॉकी गेम जो है 2022 में सबसे बढ़िया हॉकी प्रदर्शन किसने किया है, तो आप बोलना मध्य प्रदेश ने जीता है। किसे हरा करके जीता है, तो आप बोलना उड़ीसा हॉकी को जो है हराया था, उड़ीसा की टीम को जो है हराया है। नेक्स्ट, वल्लभी विश्वविद्यालय जो है कहाँ पर पड़ता है? आपको बता दें वल्लभी विश्वविद्यालय जो है बहुत ही फेमस है और जैन जो है यहाँ पर बहुत बड़ा सेंटर है। सेकेंड जैन काउंसिल का आयोजन भी यहीं पर किया गया था। राइट आंसर दें। तो वल्लभी विश्वविद्यालय जो है कहाँ पर पड़ता है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? गुजरात में पड़ता है। नेक्स्ट, हाउ इज द, यदि आपसे कहा जाए vice president of India elected, आप चारों ऑप्शन को सही से पढ़ें। यदि आपसे यहाँ पे चारों ऑप्शन को ध्यान से पढ़ें, बहुत ही प्यारा सवाल है, how is vice president of India elected, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, राइट आंसर करें। एक सिंपल सवाल है, बहुत ही ध्यानपूर्वक इसका आंसर करेंगे आप सभी लोग। वेरी गुड वेरी गुड। यहां पर यदि आपसे कहा जाए कि वाइस प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन होता है उसमें कौन कौन पार्टिसिपेट करता है, तो आप लोग यहाँ पर सही चुनाव करेंगे थ्रू इलेक्टेड बाय, यदि आपसे कहा एमपी ऑफ लोकसभा और राज्यसभा, ओनली राज्यसभा और लोकसभा के जो है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ही राष्ट्रपति के चुनाव में वोट करते हैं, बाकी अन्य लोग जो है नहीं करते, ये बात भी आपको याद रखना है, ठीक है। बाकी राष्ट्रपति के चुनाव में तो आप बोलना कि लोकसभा और राज्यसभा के मेंबरों के अलावा, इलेक्टेड मेंबरों के अलावा, ठीक है, ये डायरेक्ट इलेक्शन तो है ही, इसमें इलेक्टेड मेंबरों के अलावा और लोग भी वोट जो है करते हैं। ये भाई इसमें विधानसभा के एमएलए कहाँ वोट करते हैं उपराष्ट्रपति के चुनाव में?
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन यहाँ पर, on the December 20 2022 the Bank of England unveiled the design of the first set of bank notes featuring, यदि आपसे कहा जाए ब्रिटिश किंग जो है चार्ल्स थर्ड, अब जो है ब्रिटेन के जो है राजा जो है चार्ल्स थर्ड हो चुके हैं, उनके नाम पर जो है अभी हाल ही में महाराजा चार्ल्स थर्ड के नाम पर जो है नोट जारी हुए। इनमें से कौन सा एक नोट जो है जो नहीं अपीयर करता है? बाकी सभी तस्वीरें जो है सभी नोटों में है, बस एक नोट में इनकी तस्वीर नहीं है। राइट आंसर दीजिएगा। हाँ नीरज बाबू वो प्रेसिडेंट में, अब ध्यान से पढ़ना। 20 दिसंबर 2022 को बैंक ऑफ इंग्लैंड ने ब्रिटेन के महाराजा चार्ल्स तृतीय की तस्वीर वाले बैंक नोटों को जारी किया, क्योंकि ब्रिटेन की महारानी जो थी उनका निधन हो गया था। आपको पता है जब नए नोट जारी किए गए तो उनमें जो है तस्वीरें जो है लगाई गई। कौन से नोट में इनकी तस्वीर नहीं लगाई गई है? तो आप बोलना हंड्रेड पाउंड में अभी इनकी तस्वीर नहीं लगाई गई है। बाकी जो है पांच पाउंड में इनकी तस्वीर है चार्ल्स सेकेंड की, पचास तक में लगा दी गई है। हंड्रेड पाउंड में जो है अभी तस्वीर जो है इनकी नहीं लगाई गई, इसमें नहीं लगाई गई है, बाकी हर जगह जो है लगाई, इनमें नहीं दिखाई देगी। तो आप बोलना अभी हंड्रेड पाउंड में नहीं दिखाई देगी। बाकी जो है पाँच दस पाउंड और पचास पाउंड में जो है इनकी तस्वीर लग गई है। By whom the first republic of the world, ठीक है, वाज एस्टेब्लिश इन वैशाली। आप बताओ यहां पर कि दुनिया भर में पहला रिपब्लिक जो है जहां पर गणतंत्र बना था, मतलब लोगों के द्वारा चुना गया व्यक्ति ही जनता के सर्वोच्च पद में बैठा हुआ था। गणतंत्र का मतलब क्या होता है? जिस देश के प्रमुख को जो है जनता चुने, जैसे हमारे देश का प्रमुख राष्ट्रपति है तो हम एक गणतंत्र देश है। रिपब्लिक कब बने? 1950 में बने, जब हमारे देश के राष्ट्रपति चुने गए। तो राइट आंसर देना यहां पर कि सबसे पहला गणतंत्र कौन सा था, ठीक है। तो आप बोलना लिच्छवी जो है सबसे पहला गणतंत्र बना था, लिच्छवी, लिच्छवी और मल्ल दो ही तो गणतंत्र हुए हैं, ठीक है। यदि आपसे कहा जाए who has been appointed as a new, और यदि आपसे कहा जाए organisation for economic cooperation and development, ये ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इकोनॉमिक, इसमें अड़तीस देश मेंबर हैं इस बॉडी में, और इस बॉडी का हेडक्वार्टर जो है पेरिस में पड़ता है, ओईसीडी। और इसमें यदि आपसे यहां पर एक सवाल पूछा जाए, यह बॉडी जो है पैंसठ में बनी थी। अब आप लोग राइट आंसर दें ओईसीडी, जिसको आप लोग आर्थिक सहयोग और विकास संगठन जो है बोलते हैं, organisation for economic cooperation and development. इसमें जो है अभी नए चेयरपर्सन जो है बनाया गया, किसे बनाया गया? एक महिला है, उनका नाम बताएं। सिर्फ एक आदमी वंश सिंह सही आंसर कर रहे हैं यहाँ पर। कैलर का नाम जो है याद रखना, कैलर जो है यहाँ पर, ठीक है, लोम्बार्डली जो है इनको जो है यहाँ पर जो है ओईसीडी जो है जो पेरिस में है उसमें अड़तीस देश मेंबर है, उसका जो है इनको चेयरपर्सन बनाया गया है। एक आदमी राइट आंसर कर रहा है पूरी क्लास में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, where is the headquarter of Theosophical Society? Theosophical Society जो है अठारह सौ तिहत्तर पचहत्तर में जो है बनाई गई।
आपको बता दें इसके फाउंडर जो थे वो मैडम ब्लावस्की और कर्नल ऑलकॉट थे। भारत में इसका हेडक्वार्टर जो है कहां पर बनता है, तो आप बोलना तमिलनाडु में जो है मद्रास नामक जगह जो थी वहीं पर अड्यार में जो है हेडक्वार्टर बनता है। हेडक्वार्टर जो है कहां पर, अड्यार। 80 के आसपास जो है थियोसोफिकल सोसाइटी का हेडक्वार्टर भारत में बनाया जाता है। Next, where did the Defence Research Development Organisation DRDO display, ठीक है, यदि आपसे कहा जाए अनटेथर्ड मल्टी कॉप्टर, ठीक है, payload in unmanned aerial vehicle develop the operation in the Himalayan region. आप बताइए जनवरी 2023 में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने हिमालयी क्षेत्रों के अभियानों को लेकर के जो है एक जो है अनवेदर्ड जो है मल्टीकॉप्टर पेलोड या मानव रहित हवाई वाहन ड्रोन जो है कहां प्रदर्शित किए हैं कि यदि वेदर खराब हो हिमालय रीजन में तब भी हमारे ड्रोन जो है जा सकें, इस प्रकार के दोनों ड्रोन्स को जो है प्रदर्शित किया गया है। तो कहां पर, तो आप बोला नागपुर में। जो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो हो रही थी 108वीं इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है, इंडियन यदि आपसे कहा जाए राष्ट्रीय विज्ञान जो है इंडियन साइंस कांग्रेस, राष्ट्रीय विज्ञान जो है कांग्रेस में जो है इसको प्रदर्शित किया गया है। Next, where did the Indian Army deploy the largest यदि आपसे कहा जाए contingent of women peace keeper on the January छह छह जनवरी 2023 को भारतीय सेना ने पहला महिला सैनिकों का जो है अपना टुकड़ा जो है भारत के बाहर पीस कीपिंग के लिए भेजा है। बताइए कहां पर भेजा है? अभी हाल ही में देखो 6 जनवरी 2023 को जो है पीस कीपिंग का एक जत्था जो है भेजा गया है, कहां पर भेजा गया है, कहां पर भेजा गया? तो आप बोलना एबी जो है सूडान में जो है भेजा गया। एबी सूडान में जो है पहला जो है पीस कीपिंग वुमेन ग्रुप जो है भारत की सेना का जो है यहां पर गया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, Mahajanapada situated the bank of Godavari, Godavari नदी के किनारे कौन सा एक सोलह महाजनपदों में एक था? ऐसे आपने देखा कि लेटर वैदिक एरा के बाद अलग अलग राजा बने और अलग अलग सोलह महाजनपदों का निर्माण होता है। सोलहवें महाजनपद में आप बताइए कौन सा महाजनपद जो दक्षिण में था और गोदावरी नदी के किनारे था, जिसकी राजधानी प्रतिष्ठान थी? तो आप बोलना अस्मक महाजनपद, ठीक है, ये गोदावरी नदी के किनारे जो है स्थित था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, who is the founder of Nanda dynasty? आप बताइए कि भारत में जो है जब नंद वंश आता है उसके वंश का फाउंडर जो है कौन होता है? नंद वंश, राइट आंसर दें। मगध में जो है एक वंश आता है जिसका नाम है नंद वंश, और नंद वंश का फाउंडर जो है कौन होता है?
आप लोगों को मैं बता दूं, मैं बहुत ही एक तेज़ी से जलने वाली लाइट के नीचे खड़ा हूं और मेरी एसी नहीं चल रही है, लेकिन मुझे क्लास लेनी है तो लेनी है। मैंने यह तय किया कि भाई मैं लगातार क्लासें दूंगा और गर्मी में मैं पूरा जो है वो हो चुका है, मेरा पसीना जो है निकल रहा है और चश्मे में गिर रहा है। हाँ, नंदवंश नहीं, यहाँ पे रखा महापद्म नंद, नंदवंश का जो है फाउंडर हुआ है मगध में जो है, और बाद में नंदवंश का ही अंत करके घनानंद की हत्या करके जो है यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य जो है मौर्य साम्राज्य जो है स्थापित करता है। Next, which one of the following state is largest producer of tea? आप बताइए भारत का कौन सा राज्य है जहां पर सबसे ज्यादा चाय का उत्पादन होता है? चाय उत्पादक भारतीय राज्य कौन सा है? चाय की चुस्कियां, राइट आंसर दो, बताइए, राइट आंसर दो। Which one of the following stand the uh, which of the following state is the largest producer of tea? ठीक है, चाय के सबसे बड़े उत्पादक के रूप में जो है आप किसे मानते हैं? असम, वेरी गुड। मुझे लगा कि यहाँ पर आप और कहीं भटक जाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अब आप लोग बताओ कि यहाँ पर लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ जो है कॉफी कौन है? क्या कर्नाटक सही है? इनमें से आपको बताना कौन सा सही नहीं है। ठीक है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ पोटैटो, आलू के उत्पादन में उत्तर ये जो है कौन सा है? मध्य प्रदेश सही है कि नहीं है? ठीक है, यदि आप लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ कॉटन, कपास के उत्पादन में गुजरात सही है कि नहीं है? लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ व्हीट, गेहूं के उत्पादन में उत्तर प्रदेश सही है कि नहीं है? आप बताइए गलत ऑप्शन कौन सा है, गलत वाला बताना है। आलू के उत्पादन में जो है सबसे अग्रणी जो है मध्य प्रदेश नहीं है, उत्तर प्रदेश में, जवान से निकल गया था, तुम लोग तब भी नहीं पकड़ पाए। यहां पर जो है आलू के उत्पादन में जो है सबसे अग्रणी जो है उत्तर प्रदेश ही है। Next, in which of the following Vedas, ठीक है, Sabha Samiti are called as a two daughter of Prajapati. Sabha और Samiti are called of two daughter of Prajapati. Sabha और समिति जो है प्रजापति की दो पुत्रियां हैं। राइट आंसर दें, कहां पर कहा गया है? सभा और समिति जो है प्रजापति की दो पुत्रियां हैं, किस वेद में कहा गया है? वेरी गुड, अथर्ववेद में ये बात जो है कही गई है। अथर्ववेद में जो है ये बात जो है कही गई है। ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है, फिर उसके बाद यजुर्वेद। ऋग्वेद के पुरोहित को होत्रा बोलते हैं, सामवेद के उद्गाता, यजुर्वेद के अथर्व और अथर्ववेद के पुरोहित को जो है ब्रह्मा के नाम से जो है जानते हैं। ठीक है, अथर्ववेद का एक ही ब्राह्मण है, गोपथ ब्राह्मण। अगला, प्योंगयांग जो है ये किस देश की राजधानी है? प्योंगयांग, प्योंगयांग जो है ये किस देश की राजधानी है? राइट आंसर दे।
मयंक साहब बहुत बहुत स्वागत है आपका। वेरी गुड छोटे भाइयों। तो ये जो है नॉर्थ कोरिया की जो है राजधानी है। साउथ कोरिया की राजधानी क्या है? तो सियोल है, ठीक है, ये नॉर्थ कोरिया की राजधानी है। अगला सवाल यहाँ पर, Which of the following inscriptions tell about the Aryan movement of Aryan from Iran to India? आप बताओ यहाँ पर कौन सा इंस्क्रिप्शन जो है इस बात की गवाही देता है कि जो आर्य लोग हैं वो ईरान से भारत आए थे, जो वैदिक सभ्यता का विकास है वो उनके आने से हुआ है। एक इंस्क्रिप्शन मिलता है, कौन सा इंस्क्रिप्शन में ये बात मेंशन है, मतलब कौन से अभिलेख में इस बात को जो है लिखा गया है, कौन सा शिलालेख है जो आर्यों की ईरान से भारत आने के बारे में, आर्यों के आंदोलन के बारे में बताता है या आर्यों के बारे में बताता है। तो आप बोलना यहाँ पर छोटे भाइयों, कोई भी लिख रहे हो नहीं लिख रहे हो? सर नहीं यार, शहबाज गढ़ी का नहीं है। बोगज कोई इंस्क्रिप्शन एकमात्र इंस्क्रिप्शन है जो इस बारे में जानकारी देता है, बोगज कोई अभिलेख मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। जूनागढ़ तो कहाँ पड़ता है? गुजरात में पड़ता है। Next, the ninth mandal of Rigveda devotee, यदि आपसे कहा जाए होली, यदि आपसे कहा जाए पूरी तरीके से ऋग्वेद का नौवां मंडल, ठीक है, होली जो है पूरी तरीके से होली जो है, यदि आपसे कहा जाए पूरी तरीके से जो है ऋग्वेद का नौवां मंडल किसके लिए समर्पित है? सही आंसर करिएगा, अच्छा सवाल। नौवां मंडल जो है ऋग्वेद का किसके लिए समर्पित है? सी जो लोग कह रहे हैं गलत है। वेरी गुड नीरज बाबू, आप सही जा रहे हैं। तो ये सोम देवता से संबंधित है। सोम का मतलब होता है ड्रिंकिंग का देवता। सोम रस पी करके जो पता है अंदर से बता व्यक्ति जो है ब्रह्मा से बात करता है। नौवां मंडल। दसवां मंडल किसके लिए समर्पित है? तो आप बोला पुरुष सूक्त के बारे में वर्णित है। सातवां मंडल जो है दस राजाओं की युद्ध। तीसरा मंडल गायत्री मंत्र के बारे में जो है वहां पर मेंशन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, Champa was the capital of which mahajanapada? Champa जो है किस महाजनपद की राजधानी थी? सोलह महाजनपदों में। मैंने देखो आज जो है आपका काफी कुछ जो है उठा लिया है एंशिएंट हिस्ट्री से, ठीक है। तो आप लोग बोलना अंग महाजनपद की राजधानी थी, अंग की है Champa. Next, what is the theme of national science day 2023? 28 फरवरी को जो नेशनल साइंस डे मनाया गया उसकी थीम क्या है? कल करंट अफेयर में मैंने पढ़ाया था, राइट आंसर दें। नेशनल साइंस डे जो है जो कि 28 फरवरी को होता है, इसकी थीम क्या है? अरे है बताएं।
आप सभी लोगों से एक बात मैं कहूंगा, अनअकैडमी ज्वाइन करते समय G ten discount code apply करें। अनअकैडमी का ऑफर जो है आपका जो है ये स्पेशल ऑफर चल रहा है, फिफ्टी परसेंट अप टू का डिस्काउंट डिस्काउंट है। आपको अनअकैडमी के ऑल बैच और ऑल एजुकेटर की क्लास एक्सेस करने का मौका मिलेगा। तो आप अनअकैडमी के साथ जुड़ जाएं और तैयारी को आसान बनाएं। Global science for global wellbeing, theme क्या है? तो global science for global wellbeing. Next, अगला सवाल, इन द वैदिक रिचुअल होता इज एसोसिएटेड विथ। आप बताइए वैदिक रिचुअल्स में जो है होता जो है, होता जो है किस वेद से जुड़ा हुआ है? मतलब जो वैदिक अनुष्ठानों को कराने वाला है, होता किस वेद से जुड़ा हुआ है? राइट आंसर दें। सेशन को सभी लोग लाइक जरूर कर दें, अभी तक लाइक नहीं किया आप सभी लोगों ने। In the Vedic ritual Hota is associated with the, तो होता जो है यदि आपसे कहा जाए ये पुरोहित है, किसका पुरोहित है? तो आप बोलना ऋग्वेद का पुरोहित है। इसका पुरोहित जो है क्या है? अथर्व। ठीक है। सामवेद का पुरोहित क्या है? उद्गाता। ठीक है। अथर्ववेद का पुरोहित क्या है? तो आप बोलना ब्रह्मा। ठीक है, तो ये इनके पुरोहित हैं, आपको याद करने हैं। Next, what is the total number of sanskar? जो संस्कार होते हैं हिंदू धर्म में वो कितने होते हैं? टोटल नंबर ऑफ संस्कार, संस्कार कितने होते हैं हिंदू धर्म में जो उसको करवाते हैं? जैसे वैदिक ग्रंथों को पढ़ना, वेदों के बारे में उच्चारण करना, वो सब जो है पुरोहित करते हैं, प्रीस्ट करते हैं। तो आप बोलना छोटे भाइयों यहाँ पर सोलह जो है टोटल नंबर ऑफ यदि आपसे कहा जाए कितने हैं तो आप बोलना सोलह संस्कारों के बारे में जो है वर्णन दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, who was the Alar Kalam? Alar Kalam जो है कौन थे? राइट आंसर देना। आपने बुद्धिज्म जब पढ़ा है तो बुद्ध धर्म से जुड़े हुए अलार कलाम का नाम बताएं, किससे जुड़ा हुआ है? अलार कलाम जो है कौन थे? अलार कलाम का संबंध जो है किससे है? सांख्य दर्शन के ये जो है प्रवर्तक रहे हैं और ये जो है भगवान बुद्ध के टीचर हुआ करते थे। ठीक है, यदि आपसे कहा जाए ये बुद्ध के शिक्षक थे। Who among the following can participate in the proceeding of both the house of parliament? आप बताइए निम्न में से कौन संसद के दोनों सदनों की कार्यवाहियों में भाग लेता है?
कौन एक कार्रवाई में भाग ले सकता है? भाई वाइस प्रेसिडेंट ले सकता है तो सिर्फ राज्यसभा में, सॉलिसिटर जनरल तो जा ही नहीं सकता, चीफ जस्टिस नहीं जा सकते, तो अटॉर्नी जनरल। अटॉर्नी जनरल जो है संसद के दोनों सदनों की कार्रवाइयों में भाग ले सकते हैं, जो कि आर्टिकल 76 के द्वारा इनका अपॉइंटमेंट होता है और आर्टिकल 8 के तहत, 88 के तहत इनको पावर और प्रिविलेज जो है प्रदान की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल यहाँ पर, who is the, who is the head of the national defence committee? National defence committee के हेड जो है कौन होते हैं? राष्ट्रीय रक्षा समिति जो है होती है, इसके हेड जो है कौन होते हैं? राष्ट्रीय रक्षा समिति के हेड जो है कौन होते हैं? राइट आंसर दें छोटे भाइयों। Very good Neeraj, Elon, Jyoti, Anurag, very good, बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो यहाँ पर यार होम मिनिस्टर होते हैं, यहाँ पर आप डिफेंस मिनिस्टर मत ढूँढने लगना। गृह मंत्री जो है वो क्या होते हैं? राष्ट्रीय रक्षा समिति के प्रमुख के रूप में जो है पद ग्रहण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, सत्यदेव, यदि आपसे कहा सत्यमेव जयते, ये आदर्श वाक्य जो है किस उपनिषद से लिया गया? सत्यमेव जयते, राइट आंसर दें। सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते जो आदर्श वाक्य है कहां से लिया गया है? तो आप बोलना मुंडकोपनिषद। अच्छा, सबसे प्राचीन कौन सा है? तो ये ओल्डेस्ट है। Which of the following is not correctly match? ये कुछ रेवोल्यूशन है और ये रिलेटेड टू, ये कुछ जो है संधियां, यदि आपसे कहा जाए रेवोल्यूशन है ये इससे रिलेटेड टू, ये क्रांति है और इससे संबंध। आप बताइए गलत कौन सी क्रांति यहाँ पर है? जैसे आपका गोल्डन रेवोल्यूशन क्या हार्टिकल्चर से संबंधित है? क्या व्हाइट रेवोल्यूशन मिल्क प्रोडक्शन संबंधित है? ब्लू रेवोल्यूशन क्या पोल्ट्री जो है पोल्ट्री वगैरह से संबंधित है? ग्रीन रेवोल्यूशन क्या एग्रीकल्चर से संबंधित है? इनमें से गलत रेवोल्यूशन कौन सी है? राइट आंसर दे, गलत का चुनाव करें। तो भाई ब्लू रेवोल्यूशन जो है ये फिशरी या अन्य चीजों से संबंधित है, फिशरीज एंड एक्वाकल्चर से संबंधित है, ठीक है। Next, cash crop does not, यदि आपसे कहा जाए कंसिस्ट, नकदी फसल शामिल नहीं है, इनमें से कौन सी एक नकदी फसल नहीं है, मतलब कैश क्रॉप नहीं है, आपको बताना कौन सी कैश क्रॉप नहीं है।
तो आप बोलना गेहूं, गेहूं से पता है अनाज भी आता है, लेकिन इनको आप जैसे पैदा करेंगे तो एक कैश क्रॉप है, इनसे सीधे जो है क्या आता है, कैश प्राप्त होता है। जैसे आप गन्ना पैदा किए तो उससे पता है क्या मिलेगा, कैश मिलेगा। कपास से क्या मिलेगा, कैश मिलेगा। जूट से क्या मिलेगा, कैश क्रॉप इनको कहते हैं, बेची जाती हैं। अगला सवाल, Who among the following has been appointed as a new prime minister of Gabon? मतलब गैबन की जो है नई प्रधानमंत्री के रूप में पहली महिला बनाई गई है, ये पहली फर्स्ट वुमेन है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गैबन देश की पहली महिला जो है प्रधानमंत्री बनाई गई है, उनका नाम बताएं। गैबन की ये पहली महिला प्रधानमंत्री बनाई गई है। व्हीट कैश क्रॉप नहीं है, मैंने कहा ना उनमें से कौन सी नहीं है, तो व्हीट होगा, वेरी गुड। नहीं, रोज यदि आपसे कहा जाए गुलाब है जब यहाँ पर रोज क्रिस्टियन, ठीक है, यदि आपसे कहा उशाश को, ठीक है, रैपेंडो, तो रोज से याद करना, रोज क्रिस्टियन जो है ये गैबन की जो है महिला राष्ट्रपति बनाई गई है, महिला सॉरी प्रधानमंत्री बनी है, पहली महिला प्रधानमंत्री जो है बनी है रोज क्रिस्टियन है, ठीक है। रोज क्रिस्टियन जो है ओशासोस को रोपैडो, रोपैडा, बड़े खतरनाक नाम है, रोज क्रिस्टियन करके याद कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, यदि आपसे कहा जाए यहाँ पर कांगला जो है नोंगफोंग थोंग जो है ये चर्चा में है, इसका जो ईस्टर्न गेट है इसका उद्घाटन जो है कांगला फोर्ट में किया गया है। अब कांगला का किला कहां पर पड़ता है, जहां पर प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो है जा करके किले के ईस्टर्न गेट का उद्घाटन किया है। तो कांगला फोर्ट कहां पर पड़ता है, राइट आंसर देना। कांगला फोर्ट के जो है कांगला नोंगपोंग थोंग, ठीक है, कांगला फोर्ट का जो है ईस्टर्न गेट का उद्घाटन किया गया है। तो आप बोलेंगे मणिपुर में पड़ता है, कहां पर पड़ता है, मणिपुर में पड़ता है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने जाकर के जो है यहां पर गेट का उद्घाटन जो है किया है। Next, which city is host of the India US trade policy forum meeting? India US trade policy forum meeting जो है 2023 के बारे में है। कौन सा शहर 2023 में भारत अमेरिका व्यापार नीति फोरम की बैठक की मेजबानी कर रहा है? राइट आंसर देना। कौन सा देश ऐसा है जहां पर, मतलब कौन सी जगह या कौन सा शहर ऐसा है जहां पर इंडिया यूएस ट्रेड पॉलिसी को लेकर के फोरम की मीटिंग जो है कंडक्ट हुई है? ठीक है, very good, Washington DC, Washington DC में मीटिंग हुई है। मैं बार बार आपसे बोल रहा हूं, जैसे इंडिया यूके के बीच जो है ट्रेड मीटिंग जो है कहां पर हुई है, तो इंडिया में हुई है। इंडिया आसियान ट्रेड मीटिंग जो है कहां पर हुई है, तो आपको पता है मलेशिया कुआलालंपुर में हुई है। तो ये ट्रेड मीटिंग्स भी इंपॉर्टेंट होती हैं।
आपको पता है छोटे भाइयों कि अनअकैडमी में 50% डिस्काउंट का ऑफर है और ये ऑफर जो है आपका सीमित समय के लिए है। 50% डिस्काउंट प्लस एक्स्ट्रा वैलिडिटी, मतलब वन ईयर का यदि आप पैसा पे करते हैं तो आपको दो साल की वैलिडिटी मिलेगी। यदि आप दो साल के लिए अनअकैडमी ज्वाइन करते हैं तो आपको तीन साल का सब्सक्रिप्शन वैलिडिटी मिल जाएगी। यदि आप जी टेन कोड अप्लाई करेंगे तो आप अनअकैडमी ज्वाइन करते समय G ten discount code apply करना ना भूलें, जो कि अनअकैडमी का ऑफिशियल डिस्काउंट कोड है, जिससे आपको अनअकैडमी के ऑल बैच और ऑल एजुकेटर की क्लासें जो है देखने का मौका मिलेगा और साथ ही साथ हर एक बैच को एक्सेस करने का मौका मिलेगा। तो ध्यान दीजिएगा, अनअकैडमी ज्वाइन करते समय जी टेन कोड अप्लाई करना ना भूलें, ये बात आपको याद रखना है। दूसरी बात, अनअकैडमी एक ऐसा platform है, आप सभी लोग जानते हैं, जहां पर सभी एजुकेटर जो हैं, जैसे आपको मैथ के एजुकेटर चाहिए, इंग्लिश के चाहिए, रीजनिंग के चाहिए, या आपके जो है आपके जीएस के चाहिए, एक से ज़्यादा एजुकेटर आपको मिलते हैं, तीन से चार एजुकेटर मिलते हैं। तो आप उन सब की ए टू जेड क्लासेज जो है वो क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो आप पता है अनअकैडमी के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को आसान कर सकते हैं। अनअकैडमी के साथ जुड़ने के लिए यह कोड जी टेन कोड जो है अप्लाई करना ना भूलें। याद रखें, इस कोड के थ्रू जो है आपको अनअकैडमी में डिस्काउंट मिलेगा। यहाँ पर यह कोड जो है जी टेन कोड जो है आपको अप्लाई करना है। एसएससी हो, यूपीएससी हो, बैंक हो, रेलवे हो, आईआईटी हो, नीट हो, कैट हो, मैट हो, सेट हो, कोई भी एग्जाम है, यूपी पीसीएस हो, बिहार पीसीएस हो, राजस्थान पीसीएस हो, झारखंड पीसीएस हो, हर जगह आपको जी टेन कोड जो है अप्लाई करके अनअकैडमी में डिस्काउंट जो है हासिल करना है। तो आपको अनअकैडमी ज्वाइन करते समय डिस्काउंट कोड जी टेन अप्लाई करना है और अनअकैडमी में चल रहे ऑफर और डिस्काउंट का लाभ लेकर के अपनी तैयारी को आसान करना है। तो आप जुड़े मेरे साथ सुबह आठ और रात दस बजे अनअकैडमी प्लस में, और मेरी स्पेशल क्लास रात नौ बजे जो फ्री होती है आप सबके लिए। तो आज फिर मिलूंगा रात नौ बजे अपनी स्पेशल क्लास में। तब तक अपना ख्याल रखें, खुश रहें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें, जीवन में खूब तरक्की करें, मुस्कुराते रहें। Thank you so much. ये सारे बैच हैं, विजयपथ बैच आपको ध्यान देना है। दूसरा यहाँ पर बैच है, चाहे आपका जो भी बैच लेना है, हर जगह आपको जी टेन कोड जो है अप्लाई करना है, चाहे लक्ष्य बैच हो या विजयपथ बैच हो, किसी भी बैच के लिए आपको जी टेन कोड जो है अप्लाई करके अनअकैडमी सब्सक्राइब करना है। तो अप्लाई करना ना भूलेंगे जी टेन कोड। यहाँ पर चाहे विजयपथ बैच हो, हर बैच में मैं आपको पढ़ाता हुआ मिलूंगा। तो अपना ख्याल रखें, खुश रहें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें, जीवन में खूब तरक्की करें। क्लियर है? कोई दिक्कत कोई समस्या तो नहीं है? तो मिलते हैं कल फिर इसी उत्साह उमंग के साथ ठीक दो बजे अपने इसी सेशन में mini marathon ten day ten marathon, खास करके mts और ऑल गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। तो आप जरूर पार्टिसिपेट करें और अपने दोस्तों को जरूर बताएं। और अनअकैडमी ज्वाइन करते समय जी टेन कोड अप्लाई करना ना भूलें। Thank you so much.